नालंदा जिला के हरनौत थाना के मुबारकपुर गांव में एक शादी हो रही थी। दुल्हन और दुल्हा तैयार स्टेज पर बैठे थे। दुल्हा दुल्हन के गले में जयमाला डालने ही वाला था कि उसी समय स्टेज पर सड़क छाप मजनू की धमाकेदार एंट्री हुई। और एंट्री भी ऐसी कि उसने आओ देखा न ताव, ना दुल्हे से डर लगा, ना परिवार वालों से, ना समाज का लोक लिहाज। चुपचाप दुल्हन के गले में जबरदस्ती जयमाला डाल दिया। दुल्हा कुछ समझ पाता, प्यार की इस दीवानगी को भांप पाता, तब तक उसी के सामने स्टेज पर एक भयंकर बलंडर हो चुका था। फिर क्या था, जैसे ही उस प्रेमी ने दुल्हन के गले में वरमाला डाला, सबसे पहले वही खड़े एक सहेली ने, मतलब दुल्हन की सहेली ने उस प्रेमी के गाल पर जोरदार तमाचा रसीद कर दिया। और देखते ही देखते उस प्रेमी पर पूरे बाराती बिफर पड़े। लड़की के परिवार वालों ने धो धो के उसका मुंह मधुमक्खी के छत्ते के जैसा बना दिया। लेकिन ये सब कुछ अचानक तो हुआ नहीं होगा। अचानक कोई लड़का स्टेज पर चढ़ा नहीं होगा, गले में वरमाला डाला नहीं होगा, इसके पीछे भी एक कहानी है। और सर, जब आप वो कहानी जानेंगे तो आप भी हैरत में पड़ जाएंगे कि प्रेमी जो लड़का है जिसका नाम मुकेश है और दो, जो दुल्हन है उसका नाम ललिता है, अचानक इन दोनों के बीच ऐसा क्या हुआ कि समाज से लड़ने के लिए मुकेश मजबूर हो गया और मजबूर ऐसा हुआ कि उसका मुंह अब मधुमक्खी के छत्ते के जैसा बन चुका है। हालत खराब है, बिहार शरीफ के सदर अस्पताल में भर्ती है, क्योंकि वहां पर लोगों ने उसकी इतनी कुटाई की, इतनी कुटाई की कि जब तक से पुलिस नहीं आई लोगों ने छोड़ा नहीं। लेकिन अब वापस लौटते हैं उस कहानी पर जहां से इसकी शुरुआत हुई। लगभग एक साल पहले दोनों एक दूसरे से प्यार मोहब्बत करते थे। प्यार मोहब्बत भी इतना कि आप मुबारकपुर गांव में जाके किसी से भी ललिता और इस लड़के के बारे में पूछिएगा तो वो बैठा के बड़े तफसील से इनके प्यार की कहानी बताएगा। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन प्यार छुपाए छुपता नहीं है, गली के गलियारों में उसकी चर्चा होने ही लगती है। वही हुआ, लड़की के परिवार वालों को इसकी भनक लग गई। फिर लड़की के परिवार वालों ने आओ देखा न ताओ, बस कुछ ही महीनों के अंदर शादी, डेट, लड़का सब कुछ फिक्स करा दिया गया। और स्टेज पर वही कांड हो रहा था कि लड़के ने वरमाला डाल के ये साबित करना चाहा कि तुम मेरा प्यार हो, बनना किसी और की क्यों चाहती हो। और अब जब लड़का अस्पताल में भर्ती और उससे पूछा गया कि तुम ये क्यों करना, तुमने ये क्यों किया, क्या तुम्हें डर नहीं लगा, तो उसका जवाब इतना भर था कि हम उससे प्यार करते थे और वो भी प्यार एक साल से करते थे और हम ये अकेले स्वेच्छा से नहीं किए। लड़की खुद चाहती थी कि जब जब हम लोगों की शादी हो रही हो उसी समय तुम मंडप में घुस आना और सबके सामने हमारे गले में जयमाला डाल देना ताकि ये शादी टूट जाए, क्योंकि मैं तुम्हारी प्यार हूं, मैं मोहब्बत तुमसे करती हूं, किसी और से नहीं, मर जाऊंगी पर मैं किसी और की नहीं होंगी। ये कहानी है मुबारकपुर गांव की सच्ची कहानी।
बाकी आप देख रहे थे Public Platform, मेरा नाम Kumar Abhinav है। देखने के लिए धन्यवाद।